पाकिस्तान में सियासी बवाल, आज इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होनी है। इसके पहले ही इमरान खान ने राज्यपाल को हटा दिया है उनके पद से। इस्लामाबाद में धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी है। अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होनी है। पाकिस्तान में सियासी बवाल मच गया है। इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर आज वोटिंग होनी है, जिसके लिए इस्लामाबाद में धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी गई। वोटिंग से पहले संसद के आसपास के इलाके सील कर दिए गए, जिसकी वजह से कोई भी आपत्तिजनक गतिविधियां ना हो सकें। और इसी खबर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए चंद्रशेखर त्रिशूल जी, राजनीतिक संपादक जुड़ चुके हैं। चंद्रशेखर जी, आज इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होनी है। वोटिंग से पहले संसद के आसपास के इलाके सील कर दिए गए।
देखिए प्रियंका, वहाँ का लोकतंत्र बहुत अलग किस्म का है और वहाँ कहने भर को लोकतंत्र है, बाकी सेना का हस्तक्षेप बड़ा हस्तक्षेप है वहाँ पर। और शुरू से ही इमरान को इशारा दिया जा रहा था कि इस्तीफा दीजिए और निकल जाइए, और वहाँ पे ये चलन रहा है कि प्रधानमंत्री पद से हटते हैं या हटने वाले होते हैं तो यूरोप चले जाते हैं या बाहर किसी देश चले जाते हैं, सऊदी अरब चले जाते हैं। ये इशारा मिल रहा था इमरान को पिछले लंबे समय से, लेकिन इमरान बड़ी हठधर्मिता से तमाम चीजों का मुकाबला करते हुए कहीं ना कहीं कोई संभावना खोजने की कोशिश कर रहे हैं, जो संभावनाएं अब लगभग क्षीण हो चुकी हैं। बड़ा डिफरेंस है वोटिंग में। अगर हम बात करें कि उनके पास कोई विश्वास उनके सांसदों का रहा है तो वो बचा नहीं है, और जो उनके साथ हैं वो भी कितना उनके साथ हैं, वोटिंग से बाहर आ जाएगा। और एक तरफ उनके गिरफ्तारी की भी आशंका जताई जा रही है। तो ये बड़ी बातें हैं। मैं फिर कहूंगा कि लोकतंत्र वैसा नहीं है वहां पर। ये लोकतंत्र कहने के लिए पाकिस्तान का, वहां पर सेना का हस्तक्षेप है, I S I का हस्तक्षेप है, तमाम ऐसे हस्तक्षेप हैं, और जो कट्टरपंथी ताकतें हैं उनका बड़ा हस्तक्षेप है। तो ऐसे में इमरान उन सब चीजों को नहीं फॉलो कर पाए जो चीज वहां की जरूरत थी, और लगातार वो प्रयोग करते रहे और अब वो प्रयोग में विफल हो चुके हैं। और फिर प्रयोग के बाद उनको जो कहा गया कि आप अब निकल जाइए यहाँ से, हट जाइए, लेकिन उसमें भी वो कहीं ना कहीं नहीं माने, हठधर्मिता करते रहे। तो अब अविश्वास प्रस्ताव आने वाला है कुछ ही देर में, देखना होगा कि अब इमरान का क्या होगा।
बिल्कुल त्रिशूल जी, हम आपसे यहाँ पर यह भी जानना चाहेंगे कि इमरान खान के खिलाफ आज अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होनी है। इमरान खान वोटिंग के बाद गिरफ्तार हो सकते हैं।
बिल्कुल आशंका जताई जा रही है, क्योंकि वहां चलन है ये सब चीजों का कि वहां अगर है तो बहुत कुछ है प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति, और नहीं है तो कुछ भी नहीं है। और वहां तो सीट पर बैठे प्रधानमंत्री के खिलाफ भी एक्शन हो जाता है सेना का। तो फिर ऐसे में नहीं मान सकते कि क्या हालात बन सकते हैं। सबसे पहले जो अब नजर बनी हुई है कि वोटिंग क्या होती है, क्या गणित बनती है, और सबसे बड़ी बात कि अब पलड़ा इमरान खान के खिलाफ जो है वो बहुत भारी हो चुका है। बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज पूरी तरह से लड़ रहे हैं, लेकिन इमरान खान अभी तक टिके हुए हैं। अब वो किस भरोसे टिके हुए हैं ये समझ में नहीं आ रहा अभी तक।
बिल्कुल त्रिशूल जी, मानना पड़ेगा कि आज इस्लामाबाद में धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी गई है। इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग आज होनी है। अब देखना होगा कि इमरान खान की किस्मत का फैसला क्या होगा, पीएम बने रहेंगे या नहीं, ये फैसला आज होने वाला है।
देखिए, फैसला बिल्कुल हो चुका है, बस महज कहने भर को फैसला होना है। इमरान का पीएम बने रहने का जो अब संभावनाएं हैं वो बहुत क्षीण हो चुकी है और लगातार उनके खिलाफ जो हवा बनी उसको वो समझ नहीं पाए। और कुछ ही देर में जब अविश्वास प्रस्ताव आएगा तब ये होगा कि इमरान खान आखिर जो गिरफ्तारी की आशंका भी जताई जा रही है या तमाम चीजें कही जा रही है, उसमें से क्या होता है, नई सरकार को कौन टेक ओवर करता है, दोबारा इलेक्शन फाइट करेगा पाकिस्तान, भारत के लिए किस तरह की स्थितियां देखने को मिलेंगी, क्योंकि सेना अगर हावी होती है तो कहीं ना कहीं वहां पर एक मुहिम रहती है कि जो सरकार में सिरमौर रहता है वो भारत के खिलाफ जहर उगलता है, इसीलिए सिरमौर रहता है। और शायद सेना का जो वजूद है वो इसीलिए हावी है कि वो लगातार भारत के खिलाफ कुछ ना कुछ अपना एजेंडा चलते रहते हैं। तो अब ऐसे में कौन सी सरकार ऐसी होगी, क्या चुनाव होगा या फिर कोई केयर टेकर सरकार ऐसी होगी कि कहीं ना कहीं किसी को कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाया जाए या इमरान को ही कार्यवाहक प्रधानमंत्री बना दिया जाए, नजरबंद कर लिया जाए, उसके उस दौरान चुनाव हो, ये तमाम चीजें इन पर संभावनाएं जिन पर क्या होता है। लेकिन सबसे पहली बात है अविश्वास प्रस्ताव में क्या रिजल्ट आता है।
बिल्कुल देखना होगा त्रिशूल जी की अविश्वास प्रस्ताव में आखिर क्या रिजल्ट आएगा। धन्यवाद इस तमाम चर्चा के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आज पीएम बने रहेंगे या नहीं इमरान खान, इस पर फैसला हो जाएगा। अविश्वास प्रस्ताव के बाद गिरफ्तार हो सकते हैं इमरान खान। अब ये बड़ी बात होगी कि देखना होगा कि इमरान खान के खिलाफ आखिर आज क्या फैसला आ सकता है।
साल के तीन सौ पैंसठ दिन, चौबीस घंटे और सातों दिन हर हालात, वाकयात की, हर खबर की, हर दस्तक को देखने के लिए Anb News के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को करें फॉलो। उठाइए रिमोट और जुड़िए Anb News के साथ। Tata Sky channel number one nine two seven और एयरटेल चैनल नंबर तीन सौ छप्पन पर अब ANB news Jio T V, Mobi app, Airtel Xstream O T T, Instagram, Twitter, Google Play और ऐप स्टोर पर भी अवेलेबल है। Anb News आपकी बुलंद आवाज, आपकी बात।